नमस्कार, स्वागत है आपका myjyotish में। सनातन धर्म के आदि पंच देवों में से एक महादेव भी है। इन्हें देवों के देव महादेव भी कहते हैं। इन्हें भोलेनाथ, शंकर, महेश, रुद्र, नीलकंठ, गंगाधर आदि नामों से भी जाना जाता है। वहीं भगवान शिव को संहार का देवता कहा जाता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि भगवान शिव का एक ऐसा मंदिर भी मौजूद है जहां ये संहार के देवता भक्तों के मृत्यु का संकट टाल सकते हैं। दरअसल हम बात कर रहे हैं देवभूमि के कुमाऊं क्षेत्र की, जिसकी गोद में बसा है प्राचीन जागेश्वर धाम, जो कि केवल एक मंदिर नहीं बल्कि मंदिरों की नगरी है। ये मंदिर सैकड़ों साल पहले बने थे। इस धाम के बारे में कहा जाता है कि यहाँ महामृत्युंजय मंत्र का जाप करने से जीवन तो सुधरता है, मृत्यु भी टल जाती है। जागेश्वर मंदिर समूह प्राचीनता के साथ ही अपनी वास्तुकला के लिए प्रसिद्ध है। यह धाम 125 छोटे बड़े मंदिरों का समूह है। कहा जाता है कि जागेश्वर मंदिर कैलाश मानसरोवर यात्रा के प्राचीन मार्ग पर पड़ता है। इसे भक्त शिव के बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक प्रमुख ज्योतिर्लिंग मानते हैं। वहीं इसे उत्तराखंड के पांचवें धाम के रूप में भी जाना जाता है। यहाँ हर साल सावन महीने में श्रावणी मेला लगता है, जो कि एक महीने तक लगता है। इसमें हिस्सा लेने के लिए देश विदेश के लाखों श्रद्धालु हर साल यहाँ पहुँचते हैं। जागेश्वर धाम अल्मोड़ा से करीब 35 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। यहाँ बने मंदिरों का निर्माण आठवीं से दसवीं शताब्दी के बीच कराया गया। मंदिरों के निर्माण का श्रेय कत्यूरी और चंद शासकों को जाता है, जो कि सैकड़ों साल पहले इस क्षेत्र पर राज किया करते थे। कहा तो ये भी जाता है कि जागेश्वर धाम में भगवान शिव ने तप किया था। उत्तराखंड की प्राचीन वास्तुकला कितनी समृद्ध थी, ये जानना हो तो जागेश्वर धाम जरूर आए। यहाँ आने वाले श्रद्धालु कभी निराश नहीं होते। श्रावणी मेले में तो मंदिर के आसपास की रौनक देखते ही बनती है।